नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं vijay. बच्चों, आज हमारा permutation group, क्रमचय group का लेक्चर है। आइए आज का लेक्चर देखते हैं प्यारे बच्चों, आपको क्या-क्या मिलता है। ऐसे हमने पिछले लेक्चर में आपको वृत्ति क्रमचय, चक्रीय क्रमचय के बारे में हमने बताया था, ठीक है। तो आज उसी से आगे हम लोग स्टडी करने वाले हैं। ये देखिए, उसी चक्रीय क्रमचय या क्रमचय अंक की लंबाई। देखो, एक चक्रीय क्रमचय क्रमचयित कहलाता है, एक चक्रीय क्रमचय क्रमचयित कहलाता है। देखिए, क्रमचयित अवयवों की संख्या, एक चक्रीय क्रमचय में क्रमचयित अवयवों की संख्या को उसका क्रमचय अंक या लंबाई कहते हैं। अब जैसे कि देखो, ए की लंबाई वन, ए बी की लंबाई टू, मान लो वन टू थ्री है तो इसकी लंबाई कितना हो गया, लंबाई कितना हो गया इसका तीन, समझ रहे हो ना। वन टू ऐसा हो गया तो इसकी लंबाई कितना हो गया दो। तो आप है ना किस ढंग से लेना चाहते हैं, ये देखिए इसकी लंबाई कितना हो गया दो। तो बच्चों ये मान के चलिए कि चक्रीय क्रमचय में क्रमचयित अवयवों की संख्या को उसका क्रमचय अंक या लंबाई के नाम से हम लोग जानते हैं। ये ऐसे बताया भी था मैं। चलिए अब असंयुक्त क्रमचय किसको कहते हैं, डिसज्वाइंट है ना, आ, देखिएगा परमुटेशन। देखो, यदि चक्रों में कोई अवयव उभयनिष्ठ ना हो, ठीक है ना, डिसज्वाइंट साइकिल भी कहते हैं इसको। यदि चक्रों में कोई अवयव उभयनिष्ठ ना हो तो वे असंयुक्त कहलाता है। जैसे हमारे पास वन टू और उसके बाद टू थ्री, तो देखो टू रिपीट हो गया, तो ये असंयुक्त नहीं कहलाएँगे। क्या होना चाहिए, वन टू फिर थ्री फोर अलग। देखिए इसमें कोई रिपीट नहीं है, इसलिए असंयुक्त कहलाएँगे प्यारे बच्चों। यही कहना है, यदि चक्रों में कोई अवयव उभयनिष्ठ ना हो तो वह डिसज्वाइंट असंयुक्त कहलाएँगे। देखिएगा वन टू थ्री और फोर फाइव, कोई अवयव रिपीट है क्या, नहीं है, ये दोनों असंयुक्त कहलाएँगे। वन टू थ्री फोर कोई अवयव रिपीट है क्या, नहीं है, असंयुक्त कहलाएँगे। वन टू और टू थ्री, ये देखिए ये दोनों अवयव, ये दोनों अवयव दोनों क्या है, रिपीट है, इसलिए असंयुक्त चक्र नहीं होगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न को असंयुक्त चक्र में लिखिए, कैसे लिखना है, ये देखो वन टू थ्री फोर दिया है, थ्री फोर वन टू। अब देखिए हम इसको लिखते हैं वन टू थ्री फोर, हमारे पास है थ्री फोर वन टू, ये हो गया। अब देखो यहां पर वन थ्री और थ्री वन एक बन रहा है, टू फोर और फोर टू एक बन रहा है, तो हम पहले लिख लेते हैं वन थ्री, ये देखिएगा ये क्या आएगा वन थ्री वन थ्री, तो भाई ऊपर को ले जा रहा हूं वन को, तो वन के नीचे थ्री आएगा, थ्री के नीचे वन आएगा। ये देखो हम इसको लिख सकते हैं, या एक साथ पहले लिख लो, एक साथ लिख लो पहले, फिर बच गया टू फोर, नीचे आ गया फोर वन। हम इस पूरे को देखिए, इसको क्या लिखेंगे, वन थ्री राइट करेंगे, इसको क्या राइट करेंगे, टू फोर राइट करेंगे। तो ये हमने राइट किया असंयुक्त रूप में ही है, ठीक है, ये अलग अलग है, देखिए कोई कॉमन है क्या, नहीं है। दूसरा देखिए यहां पर हमें मिला, इसको लिखना है वन टू थ्री, है ना, टू थ्री वन, देखिए एक हो गया one two three two three one, ठीक है ना। और यहां पर देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, फोर फाइव फाइव फोर, इन्हीं को हम राइट करने वाले हैं। क्या आ जाएगा इसका, वन टू थ्री और ये फोर फाइव। ये भी असंयुक्त है क्योंकि ये कोई कॉमन नहीं है, याद रखिएगा। चलिए आगे और देखिए, जैसे इसको लेना है तो हम इसको क्या लिखेंगे, one two three four five six, ये देखो वन टू थ्री फोर है ना, और ये हो गया फाइव सिक्स, टू से स्टार्ट है two four three six one five. ये देखो थ्री थ्री सेम है तो इसको अलग करो, वन टू फोर फाइव सिक्स और टू फोर सिक्स वन फाइव। हम्म, ये देखो two four six one five, one two four, one two four five six, three three. तो इसको हम क्या लिखेंगे बच्चों, देखिएगा वन टू फोर, अब मैं इसको लिख लेता हूं सिक्स और इधर लिख लेता हूं फाइव, तो क्या आएगा टू फोर सिक्स और सिक्स के नीचे कितना हो गया फाइव और फाइव के नीचे वन। ये देखो अब ठीक आया। और इसको लिख लीजिए थ्री थ्री। तो आपने क्या पाया, ध्यान देना, देखो इसी को सेट करना था, वन टू फोर सिक्स फाइव आया और इधर आया थ्री, तो दोनों अलग अलग है, असंयुक्त है। इसमें आइए one two three two three one, ये अलग हो गया, four five six five six four, ये भी अलग हो गया, बिल्कुल ठीक है। Seven eight nine eight nine seven, okay, ये भी ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, वन टू थ्री हुआ, ये हमारा क्या हुआ फोर फाइव सिक्स हुआ, ये क्या हुआ सेवन एट नाइन, सब अलग अलग है। देखिए कोई भी एलिमेंट, कोई भी अवयव रिपीट नहीं है, इसलिए असंयुक्त है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं।
ये देखो हमको दिया है, सिद्ध कीजिए कि one two three n minus one n power minus one, यानी इसका इनवर्स। यदि ये चक्री में है और इनवर्स करोगे तो उल्टे क्रम में लिख देना है। अब प्रूव करके देखते हैं भाई। तो चलिए हम लेते हैं one two three dash dash one n minus one n, और इधर लिया n n minus one three two one. चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं क्या आता है। तो मैंने लिया one two three n minus one n, ठीक है। दूसरा इधर से क्या ले लिया, टू थ्री, इसको लिखेंगे ना, two three four dash dash one, यहां पर आएगा एन और लास्ट आएगा वन, लिखेंगे। फिर इसको क्या लिखिएगा, देखिए n n minus one n minus one dash dash and one three two one, n minus one से स्टार्ट होगा ये, एन माइनस टू होगा, इसमें क्या आएगा n minus one n minus ये आ जाएगा कितना, लास्ट वन, ये आएगा वन एन ऐसा। अब चलिए इनको हम कैसे सॉल्व करें, तो हम लोग लिखते हैं देखो one two three dash dash one n minus one n, और इसको भी एज इट इज लिखिए four dash dash one n one. अब ये जो नीचे रहता है मल्टीप्लाई करते हैं, गुना करते हैं, तो नीचे वाले पूरा लिखते हैं, तो two three four dash dash one n one. अब देखो इसको देखते हुए भाई आपने टू को यहां लाया है तो टू के नीचे कौन है, वन है। ये देखो टू के नीचे कौन है, वन है। थ्री के नीचे कौन है, टू है। फोर के नीचे कौन है, थ्री है। डैश डैश वन। एन के नीचे कौन है, एन माइनस वन है। वन के नीचे कौन है, एन है। ये देखो सब पूरा आप लिखिए। अब दोनों को मिलाइएगा तो आप पाइएगा one two three dash dash one n minus one n, और ये एलिमिनेट हो जाएगा तो ये बचेगा one two three dash dash one n minus one n. दोनों क्या है, सेम है, मतलब क्या हुआ, आई हुआ। ठीक है प्यारे बच्चों, उसी प्रकार देखो दूसरे ढंग से हम लेते हैं उल्टा करके, फिर क्या लेते हैं देखो n n minus one n n minus one three two one, फिर one two three dash dash and one n minus one n. अब इसको लीजिएगा, चलिए, तो कितना हो जाएगा एन एन माइनस वन, यह होगा प्यारे बच्चों थ्री टू वन। इसके लिए लिखेंगे n minus one n minus two dash dash and one, ये आ जाएगा, आ, कितना आ जाएगा फोर, यहां आ जाएगा, है ना। देखो एन है ना, एन इधर आएगा तो एन के पहले कौन आ जाएगा यहाँ, ये देखो लास्ट हमारे पास n n minus one three two one है, ठीक है ना। तो सेकंड से लिखना शुरू करते हैं, कहां तक जाएंगे, तो ये वन आ जाएगा, ये टू आ जाएगा, ऐसा आएगा, है ना। तो यहां से आएगा पूरा यहां तक, और लास्ट वाले को हम लिख देंगे ऐसा। फिर वैसे ही इसको देखो one two three n minus one n, यहां से सेकंड से स्टार्ट होगा, two three four n minus one n, और लास्ट क्या आ जाएगा वन। इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिएगा तो क्या पाइएगा एन एन माइनस वन, यह आएगा प्यारे बच्चों थ्री टू वन आया। अब सेम यहां पर पूरा जो है एज इट इज, इसको पहले वाले को पूरा वैसे लिखते हैं, टू वन एन आया। अब नीचे जो रहता है उसको सेम लिख देते हैं, यहां पर नीचे जो रहता है ये हो गया टू वन। यहां तक समझ में आया प्यारे बच्चों। अब देखो एन माइनस वन का हम नीचे से लिए हैं तो ये एन आएगा, एन माइनस टू है इधर तो एन माइनस वन आएगा बस यही, ठीक है। डैश डैश वन टू है तो थ्री आएगा, और वन है तो टू आएगा, एन है तो वन आएगा। अब दोनों को मिलाइएगा तो हमको n n minus one n minus one three two one और यहां पर n n minus one three two one मिला, इसको हम आई लेंगे। अब देखिए दोनों का मल्टीप्लीकेशन आई है तो इस प्रकार सीधा सीधा हम प्रतिलोम की परिभाषा से क्या लिख लेंगे प्यारे बच्चों, हम लिखेंगे one two three dash dash and one n minus one n inverse is equal n n minus one three two one. यही हमको लाना था।